बहुत बहुत धन्यवाद सभी पार्टिसिपेंट का, सभी ने अपना इंट्रोडक्शन दिया। तो बिना किसी देरी के अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं। आपके विचार जानकर बड़ा अच्छा लगा कि आप गीता थेरेपी के बारे में जानने के इच्छुक हैं, कुछ नया सीखना चाहते हैं। तो गीता थेरेपी वास्तव में क्या है और इससे क्या प्रभाव पड़ेगा, तो आप सभी को मैं एक क्लियर बात बता देना चाहता हूं कि इससे खुद की पर्सनल लाइफ में सुधार होगा। कि हम एक बार प्रोफेशनल लाइफ में क्या बदलाव आएगा उसे छोड़ देते हैं, हम पर्सनल लाइफ को पकड़ते हैं, क्योंकि अगर हमारी पर्सनल लाइफ में इससे सुधार होता है तो प्रोफेशनल लाइफ में उसे हम आसानी से लागू कर ही कर लेंगे। तो मेरा पर्सनली मानना है और मैंने अनुभव भी किया है कि गीता के माध्यम से मेरी बहुत सारी पर्सनल जो प्रॉब्लम है उनका हल मिला है। और गीता के अंदर ऐसे रहस्य हैं जिन रहस्यों को एक्सप्लोर करें तो जीवन बदल जाता है और वास्तव में एक नया डायमेंशन मिलता है सोचने समझने का। जितने भी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है, चाहे कोई एंजाइटी डिसऑर्डर है, कोई दूसरा मूड डिसऑर्डर है या अन्य किसी भी प्रकार का कोई डिसऑर्डर है, तो उसमें हमारे सोचने का जो तंत्र है वही तो गड़बड़ हुआ है। और गीता थेरेपी एक नया तरीका देती है, एक नया सोचने का तरीका विकसित करती है कि हम कुछ चीज़ों को अलग से अनुभव कर सकें। खासतौर से गीता थेरेपी या गीता के बारे में बहुत सारे मिथ प्रचलित हैं कि गीता कहीं ये कोई धार्मिक चीज़ है या कोई स्पिरिचुअलिज्म की बातें होंगी। गीता के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। गीता में सिर्फ आपकी और मेरी बात होगी, खुद की बात होती है गीता में, किसी अदर की बात नहीं होती। इसीलिए सबसे प्यारा ये ग्रंथ है। बाकी चाहे वेद हो, कोई और ग्रंथ हो, उसमें लिखा हुआ है, किसी पर्सन के द्वारा उसमें लिखा गया है, लेकिन गीता दो इंसानों के बीच की बातचीत है। जैसे एक काउंसलर है, एक काउंसली है, उनके दोनों की जो बीच की बातचीत होती है वही गीता के अंदर की बातचीत है। और गीता के अंदर इतनी खूबसूरती है कि ये एक्चुअल सिचुएशन में घटित हुई घटना है, क्योंकि एक तरफ तो युद्ध का मैदान है और वहां पर किसी की काउंसलिंग चल रही है, और कृष्ण ने कैसे एक Depression में गए हुए इंसान को बाहर निकाला। मुझे लगता है कि मैंने काउंसलिंग जितने लोगों की की, या बहुत सारे जैसे प्रोफेसर हैं, बहुत सारे ऐसे इंसान हैं जिन्होंने काउंसलिंग की है, काफ़ी सालों से उनका अनुभव रहा है, लेकिन अर्जुन जैसा पेशेंट उनके सामने नहीं आया होगा, क्योंकि अर्जुन जैसा पेशेंट बहुत कम होता है और जिसने अर्जुन की काउंसलिंग कर दी वो अल्टीमेट काउंसलर है। तो अर्जुन की काउंसलिंग की गई थी इतिहास के पहले काउंसलर कृष्णा के द्वारा, और अर्जुन एक ऐसा इंसान है जो समझने के लिए भी तैयार नहीं है, बातों से बात निकाल लेता है। तो एक ये इंटरेस्टिंग स्टोरी है। तो गीता के अंदर एक इंटरेस्ट इंटरेस्ट भी होगा, एक क्यूरियोसिटी भी होगी कि जैसे जैसे श्लोक दर श्लोक हम आगे बढ़ते जाएंगे, नई नई चीजें सामने आती जाएगी, एक इंटरेस्टिंग स्टोरी होगी, हर मोड़ पर कुछ नया मिलेगा। आपने अगर गीता पढ़ी है बहुत अच्छी बात है, नहीं पढ़ी तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि क्योंकि ऐसा होता है कि जो हमने पहले से सीख लिया है, पहले से जो धारणा बना ली है, वो गड़बड़ कर जाती है। तो इसीलिए पहले अगर आपने गीता के बारे में जाना है तो उसे एक बार के लिए साइड रख दीजिए कि आज जो कुछ होगा वो अलग ही होगा, अलग ही हम लेंगे। तो जो पुराना ज्ञान है वो उतारना होगा, क्योंकि तभी हम कुछ नया ले पाएंगे। तो गीता के अंदर जो चीज़ें बताई गई हैं उनको साइकोलॉजिकली कि सबसे पहले हम खुद की लाइफ में कैसे इस्तेमाल करें, फिर जो बीमार है, चाहे कोई Depression का Depression से पीड़ित इंसान है, एंजाइटी डिसऑर्डर से पीड़ित है या अन्य किसी डिसऑर्डर से पीड़ित है, उसके ऊपर वो बात कैसे लागू होती है। तो पहले जो तीन अध्याय हैं इन तीन दिनों में हम कवर कर ही लेंगे और बाकी के अध्याय हैं उनका मैं सार जरूर बता दूंगा, वरना हम ये गीता बड़ी लंबी हो जाती है, क्योंकि एक एक श्लोक एक एक घंटे तक चल सकता है। तो गीता के बारे में कुछ मिथ प्रचलित है, उन मिथ को पहले क्लियर कर लेते हैं कि ऐसे माना गया कि जो गीता है वो हिंदू ग्रंथ है। अगर आपने या किसी ने ऐसा सोचा हुआ है कि हिंदू ग्रंथ है तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि गीता, मैंने देखा है कि गीता के साथ सबसे ज़्यादा अन्याय हुआ है। अन्याय ये हुआ है कि गीता को समझ लिया कि एक धार्मिक बुक है और इसे पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस इसे लाल कपड़े में लपेट दो और इसके आगे धो बत्ती करते जाओ, इसकी पूजा करते जाओ, लेकिन जो इसमें लिखा हुआ है उसको अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसा ही हुआ है। सबसे ज़्यादा हिंदुओं ने गीता को नहीं समझा है, ना ही कृष्ण को समझा है। हमने क्या गलती की है कि कृष्ण को भगवान बना दिया और उसको मंदिर में बैठा दिया, सुबह शाम उसको नमस्कार करते जाओ, कृष्ण की बातों को जीवन में अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये इस तरह के बहुत सारे जो मिथ हैं वो निकल जाएंगे, क्योंकि जो रियल में जो कृष्ण के उपदेश है उन्हीं को हम पढ़ेंगे। तो ऐसा नहीं है कि कोई ये हिंदू ग्रंथ है या हिंदुओं की कोई बातचीत है, ये मानवता का ग्रंथ है, एक मनोविज्ञान का ग्रंथ है, एक मनोवैज्ञानिक बुक है गीता। कोई हिंदुओं का ग्रंथ नहीं है, इसके ऊपर हिंदुओं का कोई कॉपीराइट नहीं है, क्योंकि जब कृष्ण थे तब कोई हिंदू शब्द भी नहीं था, कोई हिंदू प्रचलित भी नहीं था। तो ऐसा हुआ है कि जो अच्छे ग्रंथ थे, जैसे कुरान को जो मुस्लिम है उन्होंने अपना मान लिया, जैसे गुरु ग्रंथ साहिब को सिखों ने मान लिया, नानक तो मानवता के जो गुरु थे उनको सिखों ने मान लिया, जैसे जीसस क्राइस्ट को क्रिश्चियन है उन्होंने मान लिया। तो इस तरह से ना ये मत जो भेद कर दिया गया था, अलग अलग मत प्रचलित हो गए थे। ये बाद की बात है कि हजारों सालों के बाद ऐसा हो जाता है, किसी चीज़ को कोई ले जाता है, किसी चीज़ को कोई ले जाता है। तो हमने सिर्फ और सिर्फ जो गीता के अंदर उपदेश है उसको लागू करने, जो गीता के अंदर शिक्षा दी गई है उसे पकड़ना है, ना कि किसी धर्म विशेष से इसे जोड़ना है। तो अगला जो एक मिथ प्रचलित है गीता के बारे में और कृष्ण के बारे में, क्योंकि गीता समझने से पहले हमें समझना कृष्ण को पड़ेगा, समझना अर्जुन को भी पड़ेगा। तो अर्जुन कोई और नहीं है, अर्जुन हम खुद हैं। अर्जुन ऐसा नहीं है कि जो महाभारत के युद्ध में जो पांडवों का प्रतिनिधित्व कर रहा है वही अर्जुन है। अर्जुन वो नहीं है, अर्जुन हमारे अंदर है। जब भी हम परेशानी में घिरते हैं, जब भी हम परेशान होते हैं, जब भी हम दुखों में जाते हैं, अटैचमेंट में पड़ जाते हैं या डिटैचमेंट में पड़ जाते हैं, तो हम अर्जुन ही होते हैं। तो हमारा खुद का जो दुखों का नाम है, परेशानियों का नाम है, समस्या का नाम है, वो अर्जुन है। तो हम खुद अर्जुन हैं, ऐसा मान के चलेंगे गीता के अंदर। अगर गीता को खुद समझना है, खुद के जीवन पर अप्लाई करना है, तो जो कृष्ण बात कह रहे हैं वो अर्जुन के लिए नहीं कह रहे हैं, वो हमारे लिए कह रहे हैं, वो हम पर लागू होगी। तो ये बात हमने ध्यान में रखनी है। इसके बाद एक गलती हो जाती है गीता पढ़ने वालों से या गीता मानने वालों से कि उन्होंने कृष्ण को भगवान बना दिया। क्योंकि हम किसी इंसान को भगवान बना देते हैं तो भगवान, पहली बात तो भगवान शब्द का हम गलत इस्तेमाल करते हैं। भगवान शब्द को अगर हम संधि विच्छेद करें तो भय से भूमि, ग से गगन, व से वायु, आ से आग और न से नीर होता है कि ये पांचों तत्व वही भगवान है। लेकिन हम किसी इंसान को भगवान का दर्जा दे देते हैं, वो आदर के लिए दे दिया था। इससे गलती ये हुई कि हम हमारे बीच में और कृष्ण के बीच में दूरी पैदा हो गई। हमने कृष्ण को पूजना स्टार्ट कर दिया, मंदिरों में बिठा दिया, लेकिन भगवान मानने से ये बहुत भूल हुई है। हमने गुणों की पूजा करनी है। कृष्ण के जो गुण हैं, कृष्ण की जो स्किल है, कृष्ण के अंदर क्या खास है, उसको अपने जीवन में अप्लाई करना है, ना कि भगवान मानना है। और गीता के बारे में ऐसे भी बहुत सारे मत प्रचलित है कि कृष्ण खुद को ही मैं कह रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने ऐसा पूछा है, खास करके बुद्धिजीवियों ने। जब आगे के जब अध्याय आएंगे, कृष्ण कहते हैं कि मैं ही हूँ, सब जगह मैं ही हूँ, तो लोग कहते हैं ये तो इंसान बड़ा ईगो वाला है कि खुद सबको मैं बता रहा है। तो कृष्ण का मैं कोई छोटा मैं नहीं है, यूनिवर्सल मैं है कि सच में जो इंसान यूनिवर्स के साथ एक हो जाता है वो मैं ही हो जाता है। जो ज्ञानी होता है वो मैं इस्तेमाल करता है यूनिवर्सल, कि हम जब उस चीज़ को समझ लेते हैं वो चीज़ सब एक हो जाती है। जैसे समुंदर से बूंद अलग नहीं है, बूंद से समुंदर अलग नहीं है, फिर वो इंसान मैं कहता है तो उस मैं में पावर होती है। और बाकी जो लोग या जो खास करके सो कॉल्ड धार्मिक बाबे हैं वो इस्तेमाल करते हैं मैं का, वो ईगो या अहंकार का रूप होता है। तो कृष्ण जो मैं कह रहे हैं वो ईगो गिराने का नाम है, ना कि बढ़ाने का नाम है। और गीता के अंदर बहुत सारे रहस्य हैं, जैसे कविता जी ने बताए, इस, इसको हम चाहें उस रूप में अपने जीवन में अप्लाई कर सकते हैं, प्रोफेशनल लाइफ में अप्लाई कर सकते हैं। गीता के अंदर जबरदस्त मोटिवेशन है, अल्टीमेट मोटिवेशन है, किसी और मोटिवेशन की जरूरत ही नहीं पड़ेगी अगर गीता की मोटिवेशन को अपना लिया तो। गीता के अंदर मैनेजमेंट के फंडे छुपे हुए हैं कि एक इंसान मैनेज कैसे करे। मैंने एक बुक पढ़ी थी, the seven habits of highly effective people, जो मैनेजमेंट की गीता है। वो सात आदतें कृष्ण के अंदर है और उन सात आदतों के विषय में कृष्ण जिक्र भी करते हैं, अध्याय दर अध्याय उन सात आदतों का भी जिक्र होगा। तो जितनी भी मैनेजमेंट की बुक हैं उनका सार आ जाता है गीता के अंदर। और तमाम दुनिया की जितनी भी थेरेपी हैं जिनका अलग-अलग उद्देश्य होता है, उन सभी का पुट सार मिलेगा गीता के अंदर। क्योंकि गीता के अंदर एक चीज नहीं है, बहुत सारी चीजों का समावेश है, संगम है। गीता एक संगम है। जैसे फॉरेन की एक बेस्ट थेरेपी है सीबीटी, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी, जिसमें दो चीजें हैं, एक तो कॉग्निटिव, एक बिहेवियर। तो गीता के अंदर जो सांख्य योग है वो कॉग्निटिव पार्ट ही है कि सांख्य योग की ज्ञान की समझ की अवेयरनेस विकसित की जाए कि कैसे कोई विचार आता है, कैसे चीजें बनती है, उसका विज्ञान क्या है, वो अल्टीमेट विज्ञान बताया है कृष्ण ने ज्ञान योग के द्वारा। और उसके बाद जो योग है, बहुत सारे जो समर्पण है, बहुत सारे योग आगे बताएंगे, वो बिहेवियर थेरेपी का ही पार्ट है। तो जितनी भी दुनिया की थेरेपी है उनका सभी का सार गीता में आ जाता है। तो गीता के अंदर और जो मिथ हैं वो ये प्रचलित हैं कि देखो, ज़्यादातर भ्रम हो जाता है, खास करके कोई भी ऐसा नहीं है कि जो मानसिक रोगी हैं वो भ्रम में जीते हैं, सामान्य इंसान भी उससे ज़्यादा भ्रम में जी रहे होते हैं। तो गीता कोई नकली नोट नहीं है। जैसे हमारे पास अगर नकली नोट हो और हमें लगे कि हम करोड़पति हैं, जैसे ही यूज करें उन सिक्कों का या उन नोटों का तो पता चले कि ये तो नकली थे, मैं तो कंगाल था। उसी प्रकार गीता हमें खुद से रूबरू करवाती है कि हम क्या असल में अमीर हैं या गरीब हैं, रियल में हम हैं क्या। हमारे से खुद का मिलन गीता करवाती है, खुद को समझने का, सेल्फ इंप्रूवमेंट, सेल्फ इंप्रूवमेंट करने का बेहतरीन जो ग्रंथ है वो गीता है। तो गीता के अंदर जो रहस्य छिपे हैं उसमें एक रहस्य पेरेंटिंग का भी आता है। पेरेंटिंग लोग, मैंने देखा है कि पेरेंटिंग में बहुत सारी वर्कशॉप भी होती है, एक्सपर्ट भी होते हैं। तो गीता के अंदर जो रहस्य है उससे ज़बरदस्त कोई पेरेंटिंग का भी मैंने माना नहीं। तो गीता जैसे पढ़ा तो मेरी खुद की बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो गई और बाकी जो जीवन में बदलाव आया उसका तो हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो बात करते जाएंगे। तो गीता अंदर की बात है, बाहर की बात नहीं है, किसी थर्ड पर्सन की बात नहीं है, बस अंदर की बात है, आपकी और मेरी बात है, दो इंसानों के बीच की बात है। और जो महाभारत का युद्ध है वो कहीं बाहर नहीं है। गलती ये हो जाती है कि हम बाहर ही समझते हैं सब चीज़ों को कि सारी चीज़ें बाहर हैं। कोई चीज़ बाहर नहीं है, हर चीज़ अंदर है। बाहर तो उसका प्रक्षेपण है, बाहर तो वो प्रोजेक्टिव हो रही है। जैसे प्रोजेक्टर के अंदर से ही लाइट निकल के बाहर रिफ्लेक्ट होती है और पर्दे पर सीन हमें दिखाई देता है, उसी प्रकार सब कुछ हमारे अंदर है, वो बाहर दिखाई दे रहा है, उसके बाहर प्रभाव दिखाई देते हैं। तो गीता हमारे अंदर की बात है, गीता कोई बाहर की चीज नहीं है। तो जो महाभारत का युद्ध हुआ था वो कहीं बाहर नहीं है, वो हमारे अंदर है। वो जो महाभारत का युद्ध 18 दिनों में निपट गया था, लेकिन हमारे मन के अंदर 24 घंटे युद्ध चलता रहता है। 24 घंटे एक युद्ध चलता रहता है। कभी उसके ऊपर अर्जुन पक्ष, जो धर्म का पक्ष है, वो हावी हो जाता है, कभी अधर्म का पक्ष हावी हो जाता है। जब हमारे अंदर वासनाएं हैं, प्रवृत्तियां हैं, जो जैसे तत्व बताए हैं, जैसे राज इस, इसमें बताया कि तीन गुणों से ये प्रकृति बनी हुई है, इंसान भी त्रिगुणी माया से बना हुआ है, जिसमें राजस तत्व है, जिसमें तामसी प्रवृत्ति है, जिसमें जो सात्विक प्रवृत्ति है। तो ये सारी चीज़ें आगे आएंगी। तो इस चीज़ का बखूबी बताया गया कि कब हमारे ऊपर अधर्म पक्ष हावी होता है, उस समय दुर्योधन पक्ष हावी होता है, कब हमारे अंदर कृष्ण जाग उठता है। तो कृष्ण भी बाहर नहीं है, हमारे अंदर है। हमें खुद का कृष्ण खुद बनना है। गीता का अल्टीमेट उद्देश्य ये है, है कि हमें खुद का कृष्ण खुद बनना है, खुद का मित्र हम खुद हैं, खुद के शत्रु भी खुद हैं। तो इस तरह की ये बातचीत रहेगी गीता के अंदर। तो गीता बाहर की बात नहीं है, हमारे अंदर की बात है, सिर्फ और सिर्फ हमारे अंदर की बात है। गीता में एक बहुत अद्भुत रहस्य आएगा, शायद उस रहस्य के बारे में आपने सुना होगा, क्योंकि गीता के अंदर जो है वो यूनिवर्सल ट्रूथ है। जो यूनिवर्सल ट्रूथ जिसे कहें सनातन सत्य, जो हमेशा थे हमेशा रहेंगे, जिन्हें ना तो मिटाया जा सकता ना पैदा किया जा सकता, कालजयी जिन्हें बोलते हैं, जो टाइम और स्पेस से बाहर है। एक अद्भुत रहस्य है इसमें टाइम एंड स्पेस का, कि टाइम और स्पेस, जैसे ही टाइम निर्मित होता है स्पेस साथ के साथ बन जाता है। ये विश्व का निर्माण हुआ है टाइम और स्पेस से, तो जैसे ही टाइम बना विश्व का निर्माण हुआ। तो टाइम को समझना, वो हम कोई उसमें नहीं जाएंगे क्वांटम फिजिक्स में, हम सिर्फ मन की बात करेंगे। तो टाइम हमारा मन है, माइंड हमारा टाइम है, और जैसे ही मन निर्मित होता है स्पेस निर्मित हो जाता है, दुनिया निर्मित हो जाती है। तो कैसे मन में जो चीज आती है, प्रवृत्ति और निवृत्ति का एक नियम आएगा कि जो चीज एक बार मन में आ जाएगी वो स्पेस में आएगी आएगी, वो रिफ्लेक्ट होगी होगी। तो आप जैसा सोचते हैं वैसा होना ही होना है। अब कोई भी चीज़ सबसे पहले टाइम में आएगी, फिर स्पेस में आएगी। ऐसा नहीं है कि स्पेस में आ जाएगी, बाहर गड़बड़ी नहीं है, पहले गड़बड़ी अंदर है। तो अंदर की गड़बड़ी है वो बाहर दिख रही है। अगर अंदर से ठीक कर लेते हैं, बाहर गड़बड़ी अपने आप ठीक हो जाएगी। तो बीमारी के जो सिम्टम बाहर दिख रहे हैं, अगर हम अंदर को ठीक कर लेते हैं तो सिम्टम अपने आप गायब हो जाएंगे, क्योंकि कारण अंदर है। तो गीता सिम्टम की बात नहीं करती या सिम्टम को रोकने की बात नहीं करती किसी भी बीमारी के। गीता कारणों को पकड़ती है कि कारण दूर हो गए तो बीमारी दूर हो जाएगी, चाहे Depression हो, चाहे OCD हो, चाहे कोई भी डिसऑर्डर हो। तो कारण दूर होते ही बीमारी दूर हो जाती है। तो टाइम और स्पेस को हम समझेंगे। इसके बाद गीता के अंदर, गीता कोई आडंबर नहीं है, सीधी सीधी और सच्ची बात है। एक कहानी छोटी सी याद आती है। एक संत थे, बड़े अच्छे संत थे, सच्ची शिक्षा दिया करते थे सबको। तो उसकी जो फॉलोअर हैं, उसके अनुयायी हैं, उनकी गिनती बढ़ने लगी। तो पाखंडी होते हैं, जैसे सो कॉल्ड बाबा हैं हमारे सामने, जैसे कोई ताबीज़ बेचता है, कोई मणि बेचता है। आजकल तरह तरह के बाबे हैं, जो कृष्ण ने बताया भी है कि ये जो नकली बाबे हैं। तो उसी तरह का एक नकली बाबा था, तो उसको वो बात हजम नहीं हुई। तो वो सोचा भी मेरी भीड़ तो घट रही है, इसके पास बढ़ रही है, तो मेरा बिजनेस फ्लॉप हो रहा है। तो वो आया उस संत के पास और उस संत को कहता, मैं तुझे चैलेंज करता हूँ, मैं तुझसे भी बड़ी कला सीख करके आऊँ। संत कहते कोई बात नहीं, सीख लो। तो वो इंसान चला गया और उसने 20 साल लगा करके पानी पर चलना सीख लिया। अब पानी पर चलना सीख लिया तो अब वो आया और आया और गांव वालों को इकट्ठा कर लिया। कहते आज मैं ऐसा करके दिखाऊंगा जो ये संत आपका नहीं कर सकता। कहते करो। तो वो पानी पर चला, नदी के ऊपर गया और दूसरी तरफ गया और वापस आ गया। अब वापस आ गया तो सभी ने तालियां बजाई। अब बारी संत की थी। संत ने क्या किया, एक जो नाव थी किनारे पर उसको किराए पर लिया और परली तरफ चले चला गया दूसरी तरफ और वापस आ गया नाव के द्वारा ही, और नाविक को 5 रुपये दिए और हो गया बात खत्म। तो सभी कहते भी ये क्या बात हुई, ये जो बाबा है वो जीत गया। संत को कहते भी आप बताओ भी ये हुआ क्या कि आपके पास तो कोई पावर ही नहीं है। तो संत ने एक बड़ी अच्छी बात कही कि इन्होंने जो कला सीखी है 20 साल लगा करके, वो कला महज 5 रुपए की है। अगर हम 5 रुपए दे करके कश्ती से जा सकते हैं तो पानी पर चलने चलकर आने की क्या जरूरत है। उसी प्रकार बहुत सारी ऐसी चीजें हम कर बैठते हैं जिंदगी में जिनकी कीमत कुछ नहीं होती। तो हमें सच्चा ज्ञान चाहिए, सच्ची नॉलेज चाहिए जिससे हमारा खुद का उद्धार हो और दूसरों का भी उद्धार हो। जैसे वो नकली बाबा था, अगर वो किसी को सिखाएगा ही पानी पर चलना तो उसे भी 20 साल लगेंगे। तो जो पानी पर चलना वो सीख गया तो उससे दूसरों का क्या फायदा हुआ, किसी का कोई फायदा नहीं हुआ। तो स्किल खुद के अंदर ऐसी विकसित करनी है जिससे खुद का भला हो और दूसरों का भी भला हो। तो ये गीता के अंदर कुछ मिथ है जो मैंने बताए।
और हमें ये देखना है कि जिंदगी के अंदर हमारा सारथी कौन है। जिंदगी हमारी वैसी है जैसा हमारा सारथी है। तो अगर हमारे जीवन में कृष्ण जैसा सारथी है तो हमारी ज़िंदगी बेस्ट होगी। अगर हमारा सारथी अर्जुन जैसा है तो हमारी ज़िंदगी का क्या हाल होगा वो खुद ही जानते हैं। बहुत सारे लोगों के जो सारथी होते हैं ना, वो विचार होते हैं, खास करके विचार है, हमारी भावनाएं हैं। जैसे हमारी भावनाएं हमें निर्देशित करती हैं, हम वैसा ही एक्ट करते हैं। जैसे हमारे विचार हमें फोर्स करते हैं, हम वैसा ही करते हैं। तो हमें पहचानना है कि हमारा सारथी कौन है। क्या हमारा सारथी कोई विचार है, क्या हमारी इमोशन हमारा सारथी है, क्या कोई कृष्ण हमारा सारथी है या अर्जुन सारथी है। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें गीता के सामने आएंगी। तो मैं अभी सभी एक एक पार्टिसिपेंट से निवेदन करूंगा कि वो बताएं कि अभी तक वो समझ पाए गीता से संबंधित जो मिथ प्रचलित थे। फिर हम पहले अध्याय की शुरुआत करते हैं। जी, बहुत एक्सीलेंट, आपने जो चीज़ें पकड़ी एकदम एक्यूरेट हैं और आप जो गीता से ले पाएंगे उसका अद्भुत रहेगा और आपके अंदर पावर है। तो सभी पार्टिसिपेंट से मैं उम्मीद करूंगा कि इसी तरह से वो सार को पकड़ें और जो भी गीता में हम डिस्कस करें उसको पर्सनल लाइफ में इस्तेमाल जरूर करें, तभी फायदा है। क्योंकि ये प्रैक्टिस का मसला है, क्योंकि जितनी ज़्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा हम सीख पाएंगे। एक बार हमने सुन लिया, उससे कुछ देर के लिए विचार बदल जाएंगे, कुछ देर के लिए हमारी भावनाएं, इमोशन बदल जाएगा। लेकिन अगर हम परमानेंट चेंज चाहते हैं तो उसके लिए प्रैक्टिस करनी होगी। Practice, practice, practice. तो गीता के बारे में एक दो और चीजें बता देता हूं, उसके बाद हम पहला अध्याय शुरू करते हैं। तो तीन चीजें आपने याद रखनी है हमेशा जिंदगी के अंदर कि तीन प्रकार के सत्य हैं। तो बाकी मैंने ग्रंथ पढ़े बहुत सारे, उसमें एक प्रकार के सत्य की बात कही गई है। तीन प्रकार के ट्रुथ हैं, तो आप लिखना चाहें तो लिख भी सकते हैं। तो सबसे पहला है टाइम ट्रुथ, उसके बाद है यूनिवर्सल ट्रुथ और उसके बाद है इंडिविजुअल ट्रुथ। तो तीन प्रकार के सत्य होते हैं। इन तीन प्रकार के सत्यों की बात कही गई है और इन्हीं से हम और बेहतर समझ पाएंगे। तो आपने अभी भी कोई सवाल जितने भी हैं वो लिख लेने हैं, क्योंकि हर एक सवाल का जवाब अर्जुन पूछेगा। हमारी तरफ से अर्जुन पूरी तरह से तैयारी खींचे हुए हैं कृष्ण से सारे सवाल पूछने के लिए। अर्जुन कुछ छोड़ेगा ही नहीं। जितने सवाल अर्जुन पूछ सकता है, जितने सवाल हमारे मन में आते हैं, वो सारे अर्जुन के मन में आए। इसीलिए अद्भुत है गीता, क्योंकि हमारे सवाल हैं, जो मेरे और आपके सवाल हैं, वो अर्जुन ने सारे पूछे हैं कृष्ण से। ऐसा नहीं है कि अर्जुन, जैसे एक महागीता है जिसे हम अष्टावक्र गीता कहते हैं, वो बहुत ही ऊंची डायमेंशन की बात होती है। उसमें दो ज्ञानी बात कर रहे हैं, दो ज्ञानी, क्योंकि अष्टावक्र जो है वो महाज्ञानी है, और जनक है जो राजा जनक है वो भी महाज्ञानी है। वो बहुत ऊंचे ज्ञान की बात है, वो सांख्य योग है पूरा, उसमें और योग नहीं है, जैसे बाकी थेरेपी के पुट नहीं है, उसमें एक ही है सांख्य योग। बहुत ऊंची बात है उसमें, उसको पकड़ना आम इंसान के बस की बात नहीं है। लेकिन ऐसा है कि जो गीता है इसमें अर्जुन है वो बिल्कुल जमीन के ऊपर है, एकदम Depression से घिरा हुआ, पूरी तरह से निराशा में घिरा हुआ, एंजाइटी से परेशान इंसान है। तो वो बात पूछता है तो जमीन के तल की बिल्कुल लो लेवल की बात पूछता है। इसलिए गीता हमें, जो कृष्ण की गीता है वो ज़्यादा समझ में आएंगी। तो अर्जुन हर एक सवाल का जवाब कृष्ण से पूछेगा ही पूछेगा। तो आप हर एक सवाल जो भी मन में उठेगा उसका सभी का जो पूछने का है काम अर्जुन करने वाला है। तो तीन प्रकार के सत्य हैं। तो पहला सत्य है जो है यूनिवर्सल ट्रूथ। यूनिवर्सल ट्रूथ वो है जो हमेशा है, हमेशा रहेगा, जो ना बदला है ना बदलेगा। जिसमें जैसे हम जो सत्य देखें, जैसे गुरुत्वाकर्षण नियम का सत्य है जो हमेशा था हमेशा रहेगा। जिसमें ऑटोमेशन का नियम है कि अपने आप चीज़ें बन रही है, सूरज का सत्य है, धरती घूम रही है, ग्रेविटी का, इस तरह से बहुत सारे सत्य हैं जो परिवर्तन का नियम है, ये कभी नहीं बदलते। और कुछ है जो टाइम ट्रूथ, कि कुछ चीज़ें एक समय के दौरान सत्य होती हैं, उसके बाद वो बदल जाती हैं। जैसे आज मैं हूं तो ये सत्तर अस्सी साल तक मैं सत्य हूं, उसके बाद मैं असत्य हो जाऊंगा। तो एक समय दौरान ये सत्य हैं। तो जो हमारी मानसिक समस्याएं हैं वो कुछ समय के लिए हैं, उसको हम टाइम ट्रूथ से जोड़ दें, उसके बाद वो असत्य हो जाएंगी। उसी प्रकार जो तीसरा सत्य है वो है इंडिविजुअल ट्रूथ, कि मेरा और आपका ट्रूथ। जो मेरा सत्य है वो आपका सत्य नहीं हो सकता, जो आपका सत्य है वो मेरा सत्य नहीं हो, हो सकता। तो हम सभी ने अपना अपना सत्य पहचानना है। इसे एक कहानी से समझ लीजिए। बुद्ध के पास एक इंसान आया, वो खा पी के काफ़ी मोटा हो गया था। तो बुद्ध के पास आकर कहता, आप मुझे ज्ञान दीजिए, मुझे परमात्मा कैसे मिलेगा? तो बुद्ध कहते, तू ना उपवास किया कर, कम खाया कर, कहते तेरे को भगवान मिल जाएगा। तो ठीक है, वो चला गया। उसके बाद एक आया दुबला पतला, जिसका पैंतीस किलो वजन था। वो कहता, मुझे भी भगवान को प्राप्त करना है, मुझे भी बताओ मैं क्या करूं। तो बुद्ध ने कहा, तू खूब खाया कर, मजे से खाया कर। अब वो भी चला गया। अब आनंद, वो तो उसके साथ ही रहता, कहता आपने ये क्या बताया? बात दोनों ने एक ही पूछी, आपने अलग अलग क्यों बताया? तो बुद्ध ने कहा कि देख, जो पहला आया था वो खा पी के मोटा हो गया था, उसे उपवास करने की जरूरत है, वो उसके लिए सत्य है। और जो दूसरा है वो कुछ खाता पीता ही नहीं है, सारा दिन उपवास में पड़ा रहता है, तो उसको खाने की जरूरत है। जब खाएगा तब उसका मन शांत होगा, तब उसे सत्य का आभास होगा। इसी प्रकार हमारा सबका अलग अलग सत्य होता है। तो गीता मदद करेगी हमारे खुद के सत्य को पहचानने की, जिसमें एक श्लोक आएगा कि पर धर्म में जीने की बजाय खुद के धर्म में मर जाना श्रेष्ठ कर है। तो हमारे मन का सत्य क्या है? क्योंकि हमारे मन में एक सत्य है, हमेशा वो हिलोरे मारता है, जिसे इनर कॉन्शियस कह लें या अंतरात्मा की आवाज़ कह लें, इनर वॉइस कह लें, वो क्या है, वो क्या पुकारती है, तो उसे पहचानने का भी माध्यम है। तो अब हम सीधा स्टार्ट करते हैं पहले अध्याय से। तो मैं कुछ अध्याय जो गीता के अंदर हैं उनका क्या रोल है एक बार वो बता देता हूँ। तो सबसे पहला जो अध्याय है वो है अर्जुन विषाद योग, जिसमें अर्जुन बीमार हो जाता है कि अर्जुन कैसे Depression का शिकार होता है। जैसे सीबीटी के अंदर हम देखते हैं कि कोई सामने ट्रिगर है, उसकी वजह से कोई इंसान देखता है, उसके बाद उसके विचार परिवर्तित होते हैं, उसके बाद उसकी भावनाएं निर्मित होती है, मूड बनता है, उसके बाद एक्शन आता है, बिहेवियर में वो चीज़ आती है। तो पहले अध्याय में ये होता है। उसके बाद सांख्य कर्मयोग है कि ज्ञान से हम कैसे इसको बदल सकते हैं, कोग्निशन आएगा पूरा, और कर्म योग पूरा बिहेवियर थेरेपी का पार्ट आएगा। ज्ञान कर्म योग आएगा जिसमें पूरा मन का विज्ञान क्या है, पुरुषोत्तम जो योग आएगा। इसके बाद एक अध्याय जिसमें कर्म का क्या महत्व है, कर्म कैसे हम बेस्ट कर सकते हैं, बेस्ट कर्म क्या हो सकता है। इस तरह से ये सारे के जितने भी अध्याय हैं उसमें एक एक साइकोथेरेपी है, जिसमें हिप्नोथेरेपी भी शामिल है, जो है आत्मदर्शन विश्व दर्शन योग उसी के अंदर। तो ये सारी चीजें हम कवर करेंगे। तो पहला अध्याय जो आपके पास गीता है ना सभी के पास, तो मैं नेहा जी सभी के पास गीता तो है ना उपलब्ध? जी, तो हाँ हाँ, तो अच्छा, जो इंग्लिश पार्टिसिपेंट है वो समझ पा रहे हैं हिंदी में प्रॉपर? जी, तो चलिए हम समय सीमा को ध्यान में रखते हुए हम शुरू करते हैं। तो आप गीता जिसके पास नहीं है मैं पीडीएफ भेज दूंगा, और जो इंग्लिश में जी जी जी, तो जी।
जी, तो अब हम पहला अध्याय शुरू करते हैं। पहले अध्याय में जो साइकोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से समझें तो एक इंसान बीमार कैसे होता है, क्यों एक इंसान बीमार हो जाता है। अभी अर्जुन जब गीता की शुरुआत होती है तब आप भावदशा उसकी पकड़ेंगे और कैसे कैसे उसमें सिम्टम आए, क्या कारण है कि अर्जुन बीमार हुआ, वो सभी हम पकड़ेंगे। तो सबसे पहला श्लोक है, धृतराष्ट्र बोले, हे संजय, धर्मभूमि कुरुक्षेत्र में एकत्रित युद्ध की इच्छा वाले मेरे और पांडुपुत्रों ने क्या किया। अब देखिए कि संजय से पूछते हैं धृतराष्ट्र। सबसे पहले देख लीजिए कि धृतराष्ट्र कौन है। धृतराष्ट्र वो इंसान नहीं है जो आंखों से अंधा है। धृतराष्ट्र वो इंसान है जो मन से भी अंधा है, जिसके चेतन के ऊपर वासनाओं का पर्दा पड़ चुका है, जो मोह में अंधा है, वो हर इंसान धृतराष्ट्र है। आंखों वाले भी बहुत सारे धृतराष्ट्र आज आपको देखने को मिल जाएंगे जो मोह में या किसी भी लालच में अंधे हैं, किसी भी तरह के लालच में अंधे हैं, वो हर इंसान धृतराष्ट्र ही है। तो उसके बाद संजय बोले, उस समय राजा दुर्योधन ने व्यूह रचना युक्त पांडवों की सेना को देखकर और द्रोणाचार्य के पास जाकर वचन कहा, हे आचार्य, आपके बुद्धिमान शिष्य द्रुपद पुत्र धृष्टद्युम्न द्वारा व्यूह रचनाकार खड़ी हुई पांडव पुत्रों की इस सेना, भारी सेना को देखिए। तो सबसे पहले जो दुर्योधन है वो इंट्रोडक्शन कराते हैं अपनी सेना का और जो पांडवों की सेना है उसका इंट्रोडक्शन कराते हैं गुरु द्रोण को, और अपनी सेना में कौन-कौन है, जैसे जो भी जो आए हैं हिस्सा लेने के लिए युद्ध के अंदर वो कौन है, और पांडवों की सेना के अंदर कौन है जो युद्ध करने के लिए आए हुए हैं, उन सभी का पूरा इंट्रोडक्शन है, वो आप पढ़ लेंगे। तो एक श्लोक आता है, भीष्म पितामह द्वारा रक्षित हमारी ये सेना अब सब प्रकार से अजेय है और भीम द्वारा रक्षित इन सेनाओं की ये सेना तीनों जीतने में सुगम है। तो दुर्योधन अपनी सेना का वर्णन भी करते हैं और कौरवों, दूसरों पांडवों की सेना का भी वर्णन करते हैं। तो इसमें एक डाउट झलकता है दुर्योधन के मन में कि हमारी सेना भी जीतेगी, उनकी सेना भी जीत सकती है। तो जब मन में डाउट आ जाता है तब असंख्य रोग पैदा हो जाते हैं, OCD हो चाहे Depression हो। जब मन के अंदर डाउट आता है फिर रोग ही रोग हैं। एक बार एक अद्भुत घटना घटी कि महाभारत में जब पांडवों को अज्ञातवास था, अज्ञातवास के समय जब वो जंगल में रह रहे थे, उस समय एक राक्षस था। वो राक्षस पांडवों को रोज पीटता था, अर्जुन को, दुर्योधन, अर्जुन को, भीम को, सभी को। तो वो दुबक के बैठे हुए थे। कृष्ण गए देखने को, कृष्ण देखने को गए तो वो सभी बैठे हुए थे। तो कृष्ण पूछते भी ये क्या?
आप तो ऐसे डर के बैठे हो राक्षस से। कहते हो भीम कहाँ है, अर्जुन कहाँ है, इतने इतने शक्तिशाली। तो सभी कहने लगे कि वो बहुत शक्तिशाली है, उससे पंगा लेने की जरूरत नहीं है। कृष्ण कहते मैं देखता हूँ फिर। तो सभी ने बैठा लिया। कहते आप तो हुई दुबले पतले, आप जाके क्या करोगे, उससे मत झगड़ो या उससे मत पंगा लो, हम वरना हम आपकी रानियों को क्या जवाब देंगे। तो कृष्ण ने पूछा भीम से कि जब तू उससे लड़ने जाते हो तो क्या खुद से कहते हो? कहते हो मैं जब उससे लड़ने जाता हूं तब मैं एक बात कहता हूं, आज या तू नहीं या मैं नहीं, दोनों में से एक नहीं, और मैं हार के आ जाता हूं। तो कृष्ण ने कहा अब देख मेरा कमाल। तो कृष्ण उसके पास जाकर कहते हैं राक्षस को कि आज तू नहीं और तू ही नहीं, कोई संदेह तो है ही नहीं कि हारना तो तुझे ही है, जीत तो मेरी ही होनी है, डाउट नहीं है। जिस दिन मन में डाउट आ जाता है तो हमारी पावर पूरी नहीं हो पाती, और उसके बाद उस राक्षस को कृष्ण ने हरा दिया। यही गीता के अंदर बेस्ट लेसन है कि लाइफ में हमने कामयाब होना है तो डाउट नहीं होना चाहिए। मन में डाउट आया तो कोई काम हो ही नहीं पाएगा। आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जो ज़्यादा स्किलफुल नहीं होते, लेकिन वो बहुत ऐसे लोग होते हैं जो बहुत बड़ा कर जाते हैं, बहुत बड़ा लाइफ में बड़े-बड़े टारगेट हासिल कर लेते हैं। वो निर्भय होते हैं, निडर होते हैं। वो इसलिए कुछ बड़ा कर पाते हैं कि उनके मन में डाउट नहीं होता, कि उनको खुद के ऊपर संदेह ही नहीं हो पाता कि नहीं कर पाऊंगा। उनको एक ही बात पता होती है कि हो ही जाएगा बस, और वो हो भी जाता है। और कुछ लोग ऐसे आपने शाने देखे होंगे, दिमागी लोग देखे होंगे, बड़े तेज दर्रार, उनको देख के लगता होगा ये बहुत आगे तक जाएगा, ये बड़ा काम करेगा, और वो कुछ नहीं कर पाते, क्योंकि वो जितने तेज दर्रार हैं, जितनी ज़्यादा उनके आईक्यू लेवल अधिक है, उनके अंदर डाउट भी उतना ही ज़्यादा आता है। तो ये सेल्फ डाउट कभी नहीं करना, ये लेसन है इसके अंदर। उसके बाद आगे सभी जो रथ पर खड़े हुए हैं, कृष्ण और बाकी जो हैं, सभी अपना अपना शंख बजाते हैं। इसी अध्याय के अंदर शंखनाद होता है। उसके बाद क्या होता है कि अर्जुन कृष्ण से कहते हैं, यहां से अब स्टार्ट करते हैं, दुर्बुद्धि दुर्योधन का युद्ध में हित चाहने वाले जो ये राजा लोग इस सेना में आए हुए हैं, इन युद्ध करने वालों को मैं देखूंगा। अब इस बात में अर्जुन के इस श्लोक में क्या इमोशन है, क्या उसके अंदर भावना है, क्या उसका फीलिंग लेवल है, वो बताइए जी। तो एक पार्टिसिपेंट से मैं पूछूंगा कि इस श्लोक में अर्जुन की भावदशा क्या है, क्योंकि गीता को अगर हमने समझना है तो हमें अर्जुन की मनोदशा को समझना होगा, क्योंकि किसी इंसान को हम शब्दों से नहीं पकड़ सकते। कभी भी पकड़ना है तो उसकी मनोदशा को पकड़ें, क्योंकि शब्द कुछ भी हो सकते हैं, उसकी अंदर की क्या है भावदशा, मनोदशा क्या है, उसे समझे बगैर समझना अधूरा हो जाता है। जैसे स्टीफन आर कवे ने कहा है ना कि कानों से मत सुनो, सुनो तो पूरे दिलो दिमाग बॉडी लैंग्वेज से सुनो। लिसनिंग और हियरिंग में अंतर होता है, तो लिसनिंग करो तो पूरे जिसे हम कहते हैं परानुभूति पूर्वक सुनना, इम्पैथिक लिसनिंग। तो आप अगर इस तरह से लिसन करेंगे, चीज़ों को इस तरह से समझेंगे, तो अर्जुन को समझना है तो अर्जुन की मन, मनोदशा को समझना है। अगर मनोदशा को समझ आएंगे तो ये सारे श्लोक हमें समझ में आएंगे। उसी प्रकार हमें कृष्ण को पूरी तरह से समझना होगा। गीता समझने से पहले हमें कृष्ण को भी समझना है। कृष्ण की जो भावदशा है, मनोदशा है, वहां तक पकड़ लेकर के जानी है, शब्दों पर अटक कर नहीं रह जाना है। तो कृपया नेहा जी एक पार्टिसिपेंट को अनम्यूट कीजिए, उससे पूछते हैं कि इस समय अर्जुन की स्टेट ऑफ माइंड क्या है इस श्लोक के अंदर। जी जी श्वेता जी बताइए, आप खुद को अनम्यूट कीजिए। हाँ जी जी, आप बताइए कि जो श्लोक है दुर्बुद्धि दुर्योधन का युद्ध, युद्ध में हित चाहने वाले जो ये राजा लोग इस सेना में आए हुए हैं, इन युद्ध करने वालों को मैं देखूंगा। इस श्लोक में अर्जुन की मेंटल स्टेट क्या है, स्टेट ऑफ माइंड कैसी है? हाँ हाँ बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ तो बिल्कुल। बिल्कुल। जी। जी। हाँ। जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी श्वेता जी, आपने अनमोल शब्दों में बहुत कुछ बताया। तो अभी जो अर्जुन की स्टेट ऑफ माइंड है वो गुस्से वाली है, पूरा वो एंग्री है, गुस्से के अंदर है। अभी तक आप समझ गए हो कि अर्जुन बिल्कुल भी बीमार नहीं है। तो एक गुस्से वाला इंसान कैसे बीमार हुआ, इस चीज को भी हमने समझना है। ये अद्भुत साइकोलॉजी है। और कैसे जेलसी को छोड़ना है, कैसे गुस्से को छोड़ना है, जितनी भी ये वृत्तियां हैं, जो विकृतियां हैं, मन की विकृतियां मैं कहूंगा, जिसे हम कह दें कि नेगेटिव इमोशंस हैं, उनको जैसे गीता एक ऐसा ग्रंथ है जो जैसे डेनियल डेनियल गोलमैन ने एक बुक लिखी थी, अद्भुत बुक लिखी थी, इमोशनल इंटेलिजेंस, कि हम भावात्मक रूप से बुद्धिमान बने, ईक्यू कैसे बेस्ट बनाएं, हर सिचुएशन के अंदर कैसे बेस्ट परफॉर्मेंस दें, स्किल बिल्डिंग का, पीपल डीलिंग का जो स्किल है। तो गीता है वास्तव में ईक्यू बढ़ाने का बेस्ट ग्रंथ है। ईक्यू कैसे बेस्ट किया जा सकता है, अपने इमोशन को कैसे बैलेंस किया जा सकता है। मैं ये नहीं कहूंगा कि इमोशन को छोड़ना है, छोड़ना कुछ भी नहीं है। गीता छोड़ने का नाम नहीं है कि हमने छोड़ देना है या पकड़ लेना है। गीता है बैलेंस का नाम, कि समझ का नाम, कि हमारे हाथ में हथियार है, उसका प्रयोग कैसे करना है। ऐसा नहीं है कि हथियार छोड़ दो बस निहत्थे हो जाओ, भी ना रहेगा बांस तो ना बजेगी बांसुरी। तो ज्यादातर सन्यासियों ने ऐसा ही किया था, वो भी ये घर है, बार है, यही है दुविधा का कारण, इसको छोड़ के भाग चलते हैं, जंगलों में चलते हैं। और बहुत सारे लोगों ने कहा भी स्त्री नरक का द्वार है, चलो स्त्रियों को छोड़ते हैं और भाग जाते हैं। तो कृष्ण भागने का नाम नहीं है, कृष्ण की जो गीता है वो समझने का नाम है, बेस्ट यूज कैसे करना है किसी चीज का, वो गीता के अंदर है। कृष्ण ने किसी चीज को आज तक छोड़ा नहीं, कृष्ण ने किसी भी चीज को नहीं छोड़ा। कृष्ण की गीता इसलिए अद्भुत है कि उसमें छोड़ने की बात नहीं की गई है, ना ही पकड़ने की बात की गई है, बैलेंस बिठाने की बात की गई है। जैसे कृष्ण ने राज्य भी भोगा और कृष्ण खाने के बड़े शौकीन थे, वस्त्रों के बड़े शौकीन थे, जो गोपियों के साथ वो रहे, और उनकी तो सोलह हजार आठ रानियां थी। और कृष्ण हर सिचुएशन के अंदर सफल हुए इमोशन लेवल पर। कृष्ण सौ बार ऐसी जगह पर फंस गए थे जहां पर बच निकलना बहुत मुश्किल था, और कृष्ण ने हर युद्ध जीता। कृष्ण जब देखिए कि जब जरासंध ने उसके ऊपर इतनी बार आक्रमण किया, तब वो मथुरा छोड़ करके द्वारका भी बसा गए थे। वो क्यों हुआ? क्योंकि एक नाम कृष्ण का रणछोड़ भी है। ये भी बात आएगी कि आप खुद, ये अर्जुन ने पूछी नहीं, लेकिन हमारे मन में आएगी कि एक जैनियों का ग्रंथ है, उसमें कहा गया कि कृष्ण एक ऐसा इंसान है जिसने उकसाया है अर्जुन को हिंसा करने के लिए, इसलिए कृष्ण को जैनियों के ग्रंथ में नरक में डाला हुआ है। तो ये इसलिए कि एक इंसान जो खुद छोड़ के भाग गया था युद्ध, और अर्जुन को उकसा रहा है कि युद्ध करो, इतनी बड़ी हिंसा करवा दी। तो अभी तक अर्जुन हम समझ चुके हैं कि गुस्से में है पूरा। उसके बाद संजय बोले, हे धृतराष्ट्र, अर्जुन द्वारा इस प्रकार कहे हुए महाराज कृष्णचंद्र ने दोनों सेनाओं के बीच में भीष्म और द्रोणाचार्य के सामने तथा संपूर्ण राजाओं के सामने उत्तम रथ को खड़ा करके इस प्रकार कहा, हे पार्थ, युद्ध के लिए जुटे हुए इन कौरवों को देख, जो सामने व्यू दिखाते हैं। अब हमारे सामने व्यू आता है, जैसे चाहे जी जी। जी। अ, जी। जी, पेज नंबर मैं बता देता हूँ अभी, एक सेकंड होल्ड रखिए, क्योंकि इसमें एक दो तीन चार पाँच छः सातवां पेज नंबर, सात नंबर पेज, ठीक है, ये वाला इस तरह से लिखा हुआ, हाँ इसमें उल्टा दिखाई देगा शायद। जी। अच्छा, तो ऐसा करेंगे, मैं ना आपको श्लोक वाइज बता दूंगा अभी कौन सा श्लोक मैं पढ़ रहा हूं। हाँ तो आप, हाँ वो ना देखो, एक ना ये गीता है ना जो भगवत गीता मोटे अक्षरों वाली गीता प्रेस, क्योंकि सभी गीता अलग अलग हैं, ये वाली गीता है ना इसमें तो मैच हो जाएगा, बाकी गीता में मैच नहीं होंगी चीजें, क्योंकि उनका पेज नंबर और वो सारी चीजें कुछ अलग आएंगी। हाँ ये यथारूप ये अलग है, ये उनकी हो गई शायद राधे कृष्णा वाले है ना जो जे प्रभुपाद वालों की। हाँ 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 हाँ, उसमें वो टीका आ जाती है ना तो वो अलग हो जाती है। हाँ वो सेम है। हाँ हाँ उससे बराबर होगा पीडीएफ, और मेरे पास जो गीता है वो सेम है। चलो, हाँ कल मैं आपको ना वो श्लोक भी बता दूंगा कि जो अगला, क्योंकि आज तो हमारा इंट्रोडक्शन ही है ना, क्योंकि इसमें हमारा मेरा इंट्रोडक्शन हो गया, आपका हो गया, गीता का भी इंट्रोडक्शन हुआ है आज। वास्तव में कोई हमने ज़्यादा चीज़ शुरू नहीं की, आज इंट्रोडक्शन हुआ है। और रोगों का भी पहले अध्याय का भी पहले अध्याय में इंट्रोडक्शन ही है, क्योंकि जो असली चीज़ है वो तो दूसरे अध्याय में शुरू होने वाली है। अभी तो काउंसलर बोले ही नहीं है ना, अर्जुन ही हो रहा है, अर्जुन ही बीमार हो रहा है, अभी तो सिम्टम आ रहे हैं, तो अभी आप इंट्रोडक्शन में ही अभी हम चल रहे हैं। तो उसके बाद क्या हुआ, अब देखिए कि दृश्य आप देखता है अर्जुन। इसके बाद पृथा पुत्र अर्जुन ने उन दोनों सेनाओं में स्थित ताऊ, चाचों, दादों, परदादों, गुरुओं, मामाओं, भाइयों, पुत्रों, पोत्रों और तथा मित्रों, ससुरों और सौहार्दियों को देखा। उन उपस्थित संपूर्ण बंधुओं को देखकर वे कुंती पुत्र अत्यंत अर्जुन अत्यंत करुणा युक्त होकर शोक करते हुए ये वचन कहे। अर्जुन बोले, हे कृष्ण, युद्ध में डटे हुए युद्ध के अभिलाषी इन स्वजन समुदायों को देखकर मेरे अंग शिथिल होते जा रहे हैं और मुंह सूखा जा रहा है तथा मेरे शरीर में कंप रोमांच सा हो रहा है। अब देखिए, अब सीबीटी में हम देखते हैं ना कि कोई भी सामने ट्रिगर आता है, कोई ऑब्जेक्ट आता है, उसको देख करके हमारी जो ज्ञानेंद्रियां हैं वो सूचना ग्रहण करती है और उसके बाद प्रोसेसिंग होती है और उसका एक मीनिंग बनता है, उससे वो विचारों के द्वारा होता है और उसके बाद इमोशन बनते हैं और वही चीज़ हमारे एक्शन में आ जाती है। तो अर्जुन ने क्या देखा सामने, और सामने देखने के बाद उसके अंदर क्या हुआ, कि अब अर्जुन के अंदर एकदम से एंजाइटी वाले सिम्टम आ गए। उसने कह दिया ना कि मेरा मुंह सूखा जा रहा है, मुंह सूखा जा रहा है, एंजाइटी के कारण ही ऐसा होता है। और हाथ पैर जैसे फूलने लगे, कंप कपी सी छा गई है, हाथ से गांडीव धनुष गिर रहा है, ये Depression का सिम्टम आ गया। और त्वचा भी बहुत जल रही है, मेरा मन भ्रमित सा हो रहा है, इसलिए मैं खड़ा रहने के समर्थ भी नहीं। अब आप देखिए कि ऐसा क्या हुआ कि कुछ श्लोक पहले अर्जुन के अंदर पूरा गुस्सा था कि दुर्बुद्धि दुर्योधन का साथ देने के लिए कौन आए हुए। थोड़ी सी देर पहले एक इंसान पूरा गुस्से में हो और उसके बाद एकदम से Depression के सिम्टम उसमें उभर आए, ऐसा कैसे हो सकता है? तो हे केशव, मैं लक्षणों को विपरीत ही देख रहा हूं तथा युद्ध में स्वजन समुदायों को मारकर कल्याण भी नहीं देखता। अब देखिए अर्जुन क्या कहता है कि लक्षणों को विपरीत देख रहा हूं कि मैं ऐसा नहीं हूं। अर्जुन को भी पता है कि मैं बहुत स्किलफुल इंसान हूं, मैंने मछली की तीर में भी मारा था, कि मैं अपने लक्षणों को विपरीत देख रहा हूं। Depression वाले या बाकी रोगों वाले भी कहते हैं ना कि जिनकी इंसाइट बहुत स्ट्रांग होती है कि मुझे सब, सब चीज़ों का पता है लेकिन फिर भी मेरे साथ हो रहा होता है, कि वो कहते हैं कि हमें पता है कि सच क्या है, झूठ क्या है, सब चीज़ों का पता है, लेकिन फिर भी ये रोग हावी हो रहा है। तो अर्जुन के साथ ऐसा क्यों हो रहा है? अर्जुन के अंदर अभी समझ है। और अब आगे देखिए कि इंटरेस्टिंग बात होगी। हे कृष्ण, मैं न तो विजय चाहता हूं। अब अर्जुन ने पूरी Depression वाली बात कह दी। इतनी देर तो कह रहा लक्षणों के विपरीत देख रहा हूं, उसके बाद कहता मैं विजय ही नहीं चाहता, अब मैं जीतना चाहता ही नहीं, इतनी ही देर में। और मैं राज्य और सुखों को, हे गोविंद, हमें ऐसे राज्य से क्या प्रयोजन है, ऐसे भोगों और जीवन से क्या लाभ। अब आपने देखा होगा कि जो Depression में इंसान होता है या वो बातें बड़ी अच्छी अच्छी करते हैं, वो कहते हैं ये क्या, ऐसा मतलब नहीं है कि वो ज्ञानी हो गए हैं या उनके अंदर संन्यास आ गए हैं, वो किसी और कारण से कह रहे होते हैं। तो अब आप समझे कि अर्जुन ऐसा क्यों बोल रहा है कि मैं राज्य भी नहीं चाहता, ये भी नहीं चाहता, हमें जिनके लिए राज्य भोग सुखादि अभीष्ट हैं वे सब धन और जीवन की आशा त्याग कर युद्ध में खड़े हुए हैं। गुर्जन ताऊ चाचे लड़के और इसी प्रकार दादे मामे ससुर पुत्रों को संबंधी लोग हैं। हे मधुसूदन, मुझे मारने पर अथवा तीनों लोकों के राज्य के लिए इन सबको मारना नहीं चाहता। अब अर्जुन कहता है कि मैं तो तीनों लोकों के लिए, अर्जुन इतना तो अर्जुन को भी पता है कि मेरे से धरती का राज्य तो लिया नहीं जा रहा है, और बात करता है कि तीनों राज्यों को। आपने ऐसे भी देखे होंगे ना कुछ लोग जो कहते हैं हमें तो कुछ नहीं चाहिए, हमें तो पैसे बिल्कुल भी नहीं चाहिए। ऐसा नहीं कहते कि मुझसे कमाए नहीं जा रहे, वो कहते हैं भी ये पैसा ही खराब है, धन दौलत ही खराब है, उसको ही छोड़ दो। क्योंकि वो असमर्थ लोग होते हैं, डरे हुए लोग जो कर नहीं पाते उससे छोड़ता है, वो चीज़ ही गलत है। जैसे अंगूर खट्टे वाली बात है कि अंगूरों को प्राप्त नहीं कर सके, चलो छोड़ो, वो खट्टे हैं। तो ऐसी ही बात अर्जुन कहता है, कहते हैं मुझे तो तीनों लोगों का राज्य ही नहीं चाहिए। अर्जुन ऐसा नहीं कह रहा कि मुझसे ये किया नहीं जा रहा है। तो पृथ्वी के लिए तो कहना ही क्या है। जनार्दन, धृतराष्ट्र के पुत्रों को मारकर हमें क्या प्रसन्नता होगी, इन आतताइयों को मारकर तो हमें पाप लगेगा। अब देखिए, पाप पुण्य की बात कौन करता है? OCD वाले करते हैं, रिलीजियस OCD वाले, जो गिल्ट भाव में जीते हैं, अपराध बोध के भाव में जीते हैं। देखिए, कहाँ युद्ध, कहाँ पाप पुण्य की बात। तो इस बात से आप अर्जुन की क्या, जो ये बातें कह रहा है अर्जुन, इससे अर्जुन की कौन सी स्टेट ऑफ माइंड का पता चलता है? अर्जुन के अंदर क्या चल रहा है? सब तो कुछ भी कह रहा है, लेकिन उसके अंदर क्या चल रहा है, मन में क्या चल रहा है, उसको पकड़ पाए तो एक पार्टिसिपेंट कोई भी ये बताइए कि अर्जुन अभी किस स्टेट ऑफ माइंड में है। भक्ति जी आप बताइए। जी जी भक्ति जी आप सुन पा रहे हैं? जी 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 गीता जी, हाँ जी, हाँ गीता जी बताइए कि क्या समझे अर्जुन के अंदर क्या चल रहा है इस वक्त, क्या उथल पुथल मची हुई है उसके अंदर? हाँ जी, हाँ जी बताइए। हाँ हाँ जी जी बिल्कुल। जी जी आपने बहुत अच्छा जी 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 तो आपने बहुत अच्छी चीजें पकड़ी हैं कि अर्जुन कर नहीं पा रहा है। अब वो ऐसा नहीं कह रहा है कि देखिए कि इंसान जो बोलता है ना उसके पीछे कुछ भी इमोशन हो सकता है, उस इमोशन को पकड़ना है कि वो इंसान बोल क्यों रहा है। अर्जुन ये बातें कह रहा है, एक तो वो पूरी तरह से कंफ्यूज हो गया, जैसे इन्होंने बात कही, ये एकदम ठीक है। तो अर्जुन का नाम हम देंगे mister confusion and mister fear.
जो फियर है और जो कंफ्यूजन है वो अर्जुन है। तो एक दूसरा है उसके अंदर डर आ गया। अब उसने देखा सामने, अब उसको भी तो पता है, देखो वो घर से जब युद्ध करने के लिए निकला था तो ऐसा नहीं था कि उसको पता ही नहीं था कि किसके साथ युद्ध करना है। उसे पता था कि ये द्रोण हो, द्रोणाचार्य सामने होंगे और उसके सामने भीष्म पितामह भी होगा, ये बाकी जो कौरवों के जो कर्ण हैं वो सारे होंगे, उसको पता था। ऐसा नहीं है कि एकदम से उसके सामने टपक पड़े, उसने तो पहले ही वर्षों पहले ही तैयारी करके रखी हुई थी, इनके साथ युद्ध करनी पड़ेगी। ऐसा तो है नहीं कि चाहते में पहली बार उसने देखे हैं कि उसने सोचा ही नहीं था अभी इनके साथ युद्ध हो जाएगा, ये बात नहीं थी। अब उसने देखा क्या कि इतने महारथी खड़े हैं सामने, उसके सामने देखा कि तीरंदाज भीष्म पितामह खड़े हैं, द्रोण खड़ा है, इतने सारे हैं। और उसने देखा कि मैं तो अकेला हूं, मेरे पास तो अकेले के पास तीर है और ये कृष्ण है, ये कहता है कि मैं तो कोई हथियार उठाऊंगा ही नहीं, इसका क्या भरोसा है। बाकी वो देखता है कि ये गदाधारी अर्जुन है, बाकी वो भीम है, और तो कोई है नहीं। तो अर्जुन पूरी तरह से डर गया था कि वो पूरी तरह से डरा हुआ है, मन के अंदर उसके अंदर डर आ चुका है। तो डरा हुआ इंसान हमेशा पाप पुण्य की बात करता है। तो कहा, एक कहावत है ना कि सुख में सुनार और दुख में राम। तो जब पैसा इंसान के हाथ में होता है तो कोई दुख की बातें करता है कि संसार छोड़ने की बात करता है? जब पैसा कमाया नहीं जाता, समस्याएं घर में आ जाती हैं, तब इंसान छोड़ता है कि छोड़ छाड़ के जंगलों में चले जाएं। तो डरा हुआ इंसान हमेशा इस तरह की बातें करता है। तो अर्जुन के अंदर कोई अध्यात्म या कोई ज्ञान नहीं उतरा है, उसके अंदर डर आ गया। तो डर के कारण वो तरह तरह की बातें करता है। और एक आप देख लीजिए कि जो डरा हुआ इंसान है, अंदर से जो कंफ्यूज है, वो एक ही बात नहीं कहेगा, अलग अलग बातें कहेगा। कभी वो पाप पुण्य की बातें कहेगा। अब देखिए अर्जुन की जो मनोदशा है वो जल्दी जल्दी बदल रही है। अर्जुन की बातों में कोई तारतम्य नहीं है, कोई जुड़ाव नहीं है, एक तरह की बात नहीं हो रही, वो अलग अलग तरह की बातें करेगा। अभी थोड़ी देर पहले कुछ कहेगा, उसके बाद कुछ और ही कहेगा, उसके बाद तीसरी बात कहेगा। युद्ध का टाइम है, यहाँ तो मरने मारने की बात होनी चाहिए, यहाँ पर आप पाप को लेके बैठ गए। अब देखते हैं कि एक नया ही राग लापेगा। जैसे Depression वाले, Depression वालों की आप जो, जो जितने भी रोगों से ग्रसित होती है, उनकी बातों में कोई लयबद्धता नहीं होती, कोई कंटिन्यूटी नहीं होती, उनकी डिसकंटिन्यूटी होती है, डिसोसिएशन होता है, उनकी बातचीत में कोई एक तारतम्यता नहीं होता है, उसकी बातों में कोई वैज्ञानिक पुट नहीं होता है, जैसे अर्जुन के बातों में सामने आ रहा है। यद्यपि इसमें कहते हैं अर्जुन आगे, अतो हे माधव अपने ही बांधतो धृतराष्ट्र के पुत्रों को मारने के लिए हम योग्य नहीं हैं। अब कह रहा है, पहले तो कहता पाप लगेगा, अब कह रहा है हम योग्य ही नहीं है कि मेरे पास इतना है ही नहीं। अर्जुन सेल्फ डाउट कर रहा है, खुद के ऊपर उसे शंका हो गई है कि तेरे पास तो अब ब्रह्मास्त्र हैं, इतनी सारी शक्तियां तूने इकट्ठी की है, चालीस साल तक तो तू शक्तियों को इकट्ठा ही करते रह गया, और अब कह रहा है कि हम योग्य ही नहीं है, क्योंकि अपने ही कुटुंब को मारकर हम कैसे सुखी रहेंगे। पहले कहता है कि योग्य नहीं है, फिर कहते हैं इनको मार भी दूंगा तो सुखी नहीं रहेंगे। ये सुख दुख की बात नहीं लेकर के बैठ गया अर्जुन। यद्यपि लोभ से भ्रष्टित हुए ये लोग कुल के नाश से उत्पन्न दोष को और मित्रों के विरोध करने में पाप को नहीं देखते। अब देखिए, अर्जुन खुद को तो बुद्धिमान बता रहे हैं, खुद को तो शाना समझते हैं, ऐसी गलती करते हैं बाकी रोगों वाले भी। हम भी जिंदगी के अंदर कि हम डरे होते हैं, परेशान होते हैं, कंफ्यूज होते हैं, तब अपने आप को शाना बताने की गलती करते हैं। जैसे अर्जुन ने यद्यपि लोभ से भ्रष्टित हुए ये लोग, कहते हैं कि ये लोग बस भ्रष्ट हो चुके हैं, भी भ्रष्टित हो चुके हैं, ये लोग गड़बड़ हो चुके हैं, कुल के नाश को उत्पन्न दोष को और मित्रों के विरोध करने पर पाप को नहीं देखते, कि इनको पाप दिखाई नहीं देता कि मुझे पाप दिखाई दे रहा है, मैं तो शाना हूं, मेरे अंदर तो बड़ी पावर है, मुझे तो ज्ञान प्राप्त हो गया है। हे जनार्दन, कुल के नाश से उत्पन्न दोष को जानने वाले हम लोग इस पाप से हटने के लिए क्यों नहीं विचार करना चाहिए। आप देखिए, शाना जो होता है ना, वो दूसरों को भी अपने इस शाणप में शामिल करता है, कहता है कि हमें विचार करना चाहिए। कहते हैं मैं तो शाना हूं, तू भी शाना बन। कृष्ण को कह रहे हैं कि हमें विचार करना चाहिए कि इस पाप से हटने के लिए। अर्जुन इतना डर चुका है कि वो डर को छुपाने के लिए तरह तरह की बातें कह रहा है कि उसने अब कितनी अद्भुत बात कह दी कि हमें विचार करना चाहिए कि अर्जुन सीधा सीधा ये नहीं कह रहा कि चलो भाग चलते हैं। अब अर्जुन भागना चाहता है युद्ध से, उसके मन अंदर तो ये कि यहां से भागूं बस। अब भाग अर्जुन सकता नहीं है। क्यों नहीं भाग सकता है कि पैदल तो वो भाग नहीं सकता है। अब युद्ध की जो, जो रथ है उसकी लगाम कृष्ण के हाथ में है। जब कृष्ण सारथी हैं तो अब कृष्ण जब तक रथ को नहीं चलाएंगे तब तक अर्जुन भाग नहीं सकता है। तो अब वो कृष्ण को बहलाने फुसलाने में लगा हुआ है कि तू भी समझ जा, मैं भी समझ जाता हूं, भाग चलते हैं यहां से। अब कृष्ण ने, कृष्ण की तरफ अर्जुन देखता है। अब कृष्ण तो टस से मस नहीं हुए, तो अब अर्जुन फिर से इनको कन्विंस करने के लिए कुछ और कहेगा। कुल के नाश से सनातन कुल धर्म नष्ट हो जाते हैं और धर्म के नाश होने पर संपूर्ण कुल में पाप ही बहुत फैल जाता है। बड़े ज्ञान की बातें करने लगे अर्जुन डर के कारण। हे कृष्ण, पाप अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रियां अत्यंत दूषित हो जाती है और वाराणसी स्त्रियों के दूषित होने पर वर्ण संकर उत्पन्न होता है। वर्ण संकर कुल घातियों और कुल नरक में ले जाने के लिए होता है। लुप्त हुई पिंड और जल की क्रिया वाले अर्थात श्राद्ध तर्पण से वर्जित पितरलोग अधोगति को प्राप्त होते हैं। उस समय जो, जो ग्रंथ थे उन ग्रंथों की बात कर रहा है, शास्त्रों की बात कर रहा है अर्जुन अभी इन श्लोकों के अंदर। इन वर्ण संकर दोष से कुल घातियों के सनातन कुल धर्म और जाति धर्म नष्ट हो जाते हैं। हे जनार्दन, जिनका कुल धर्म नष्ट हो गया हो ऐसे मनुष्यों का अनिश्चित काल तक नरक में वास होता है, ऐसा हम सुनते आए। तो अर्जुन ने अब सच्ची बात बता दी, अब पूरा ज्ञान दे दिया जो शास्त्रों का, वेदों का, और कहता है ऐसा हम सुनते हैं।
पता अर्जुन कहता मुझे भी नहीं है कि सच क्या है झूठ क्या है, मैं भी सुनता आया हूं, जो मैं सुनता आया हूं वो तुझे बता दिया, अब तू जान तेरा काम जान। तो ऐसा ही हमने बचपन में बहुत सारी चीजों को सुना था, जो OCD से ग्रसित हैं, फोबिया से ग्रसित हैं, Depression से ग्रसित है। बचपन में हमने बहुत कुछ सुना होता है, बहुत कुछ पढ़ा होता है, टीवी पर देखा होता है, उसी को ही सच मान लिया है और उसी से बीमार हो जाते हैं, जैसा अर्जुन हो रहा है। तो जो हमारे बिलीफ हैं, जो हमारे पास फेक नॉलेज हैं, जो हमारे पास अज्ञान है, वो बीमारी का कारण है। खास बात यह है कि उस अज्ञान का हमें पता नहीं है, उस अज्ञान को छोड़ना ही इलाज है। तो उस अज्ञान को कैसे छुड़वाया जाए, क्योंकि जो Depression से या एंजाइटी से या ओवर थिंकिंग से परेशान होते हैं, ज्ञान उनके पास बहुत होता है और वो ज्ञान ही बीमारी का कारण बन जाता है, जैसे अर्जुन का बन गया था। हाँ, शोक हम लोग बुद्धिमान होकर भी महान पाप करने को तैयार हो गए। अब अर्जुन खुद को बुद्धिमान बता रहा है। ऐसी गलती बाकी डिसऑर्डर में भी होते हैं, हर एक इंसान ऐसा करता है कि वो खुद का अहंकार इतना बड़ा होता है कि खुद को बुद्धिमान मानने की भूल कर बैठते हैं, और जो राज्य और सुख के लोभ के सजाए मारने के लिए उद्यत हो गए, मतलब यहां पर आ गए। अब अर्जुन अगर युद्ध शुरू होने से पहले ऐसी बातें करता तो समझ में आती थी। अब युद्ध जब एकदम से स्टार्ट होने वाला है, वहां पर अर्जुन के अंदर कौन सा ज्ञान उतरा है? ऐसा ही होता है कि जब इंसान के सामने असली चुनौती आती है, असली परीक्षा उसके सामने आती है, जैसे स्टूडेंट के सामने अगर कोई परीक्षा आ जाए, कोई गृहिणी है उसके सामने कोई विकट परिस्थिति आ जाए, उस समय इस तरह की बातें करने लग जाते हैं। Depression वाले भी जब लाइफ का सबसे बड़ा एग्जाम था या लाइफ का जब सबसे बड़ा टेस्ट था, तब इस तरह की बातें करके लेकर के बैठ गए। यदि मुझ शस्त्र रहित, अब कह रहा है ना कि मैं बुद्धिमान हूं, उसके बाद अब क्या कह रहा है, यदि मुझ शस्त्र रहित एवं सामना न करने वाले को शस्त्र हाथ में लिए हुए धृतराष्ट्र पुत्र रण में मार डालें तो ये मरना भी मेरे लिए अधिक कल्याणकारक होगा। अब कह रहा है कि कृष्ण को साफ, अब वो कृष्ण की तरफ देखता है कि पहले तो कह रहा है ना बुद्धिमान है हम चलें, तो कृष्ण की तरफ देखता है, कृष्ण तो टस से मस नहीं हुए, आराम से अपना बैठे हैं और उसकी तरफ देख रहे हैं। अर्जुन को लगा भी ये बंदा मानने वाला नहीं है, ये तो रथ को ले जाएगा नहीं। अब अर्जुन कहता भी अब अपने बस की बात नहीं है, यदि वो कहता भी अब ये मारते हैं तो मार दें। अब आगे लास्ट श्लोक है, संजय बोले रणभूमि में शोक से उद्विग्न मन वाले अर्जुन इस प्रकार कहकर बाण सहित धनुष को त्याग कर रथ के पिछले भाग में बैठ गए। ये होता है कि हथियार छोड़ देना या बस छोड़ देना सब कुछ। Depression वाले छोड़ करके बैठ जाते हैं, दुबक करके बैठ जाते हैं, वो कहते हैं अब तो प्रयास ही नहीं करेंगे, अब तो कुछ करेंगे नहीं। रथ के पीछे बैठ जाना मतलब Depression में चले जाना, एंजाइटी में, सब कुछ हेल्पलेस हो जाना, असहाय हो जाना।
बस ये इसी के साथ पहला अध्याय समाप्त होता है। अब देखते हैं कि कृष्ण कैसे अर्जुन को मनाते हैं, कैसे सांख्य योग अलग अलग से मनाते हैं, कैसे आगे की बातचीत होती है वो दूसरे अध्याय में। तो आज पहले अध्याय का इंट्रोडक्शन रहा आज के में, और कैसे Depression का शिकार होता है कोई, कैसे अर्जुन के अंदर सिम्टम आए, कैसी उसकी मनोदशा बार बार प्रचलित हुई, ये चीज़ें आज के इस पहले दिन के अंदर रहीं। तो इससे संबंधित नेहा जी आज हमारा पहला समाप्त होता है। तो मैं अब आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आपसे और कविता जी से, कि आज के कोई सवाल हो वो पूछे जाएं। सम, इसको आप समाप्त कीजिए प्लीज़। हाँ, तो जो थॉट्स जी, तो इसमें ना, हाँ, एक थॉट हो चाहे अनेक हो, कृष्ण इसमें अद्भुत श्लोक बताएंगे अर्जुन को कि जो लोक लाज के लिए फिक्र करते हैं और या हमें जो अटैचमेंट और डिटैच डिटैचमेंट है विचारों के साथ, उसमें आपकी समस्या हल हो जाएगी। बस आप गीता के साथ बने रहिए। अब जो सॉल्यूशन पर ही बात होगी। अभी तक तो हमने प्रॉब्लम को समझा है, क्योंकि पहला अध्याय यही है कि डायग्नोस।